नालंदा विश्वी द्याले के सेंटर फॉर बे आफ बंगाल एश्टेडीज सी बी एस ने बी आई एम एस टी एसी और खाड़ी भविशी की दिशा पर एक संगोष्टी का आईजन किया प्रोफेसर अभाई कुमार सी माननी एक कुलपती अंतरिम ने अतीतियों का स्वागत किया और छेतिरी सहयोग और विकास के लिए बी आई एम एस टी एसी और खाड़ी के महत्व को उजागर किया प्रोफेसर सीही ने कहा कि नालंदा ने भारत के पड़ोसी देशों के साथ संबंद अस्थापित करने में एक सेतु की भूमी का निभाई है उन्होंने कहा कि बी आई एम एस टी एसी इस से जुड़े सदस देशों के वीच सहीयों की भावना का परतीक है राजदूत जैदीप मजूमदार सची भी इष्ट विदेश मंतराले इस संगोष्टी के मुख आतीती थी संगोष्टी का उद्वगाटन करते हुए राजदूत मजूमदार ने कहा कि नालंदा वैशिक परिदेश पर एक ऐसा सिक्छा केंदर है जहां उनके राष्ट की विद्यारती वसिक्छक मौजूद है यह सुदेब कुटूंब कम की भावना का परत्यक्छ उतारन है इसलिए यह उचित ही है कि यह बंगाल की खाड़ी अध्यन केंदर नए नालंदा विश्वी द्याले के परिशर में इस्थित है परोसी जो चैर देश है और धारत हमें मिलके हमारा एक संसा है निम्स्टेक ये 1997 में सेट अप हुआ था इसका फूल फॉर में बेयों बेंगोल इनिशेटिव फोर मार्टी सेक्रियल टेक्निकल एन एकोनोमिक कोपरेशन तो इसमें हम लोग हर एक तरह की कोपरेशन करते हैं एडुकेशन फील में हो, क्रेड में हो, साइंस इंटिक्निलोटी कोपरेशन में हो, रिसर्च इंस्टिउशन के बीच में है तो इसका हम आरत सरकार इसका और भी डिवलप करना चाहते हैं इसको नया एनर्जी देना चा अब ही दोर दिन में दिल्ली में एक साथ देश के निदेश्मन्की जो है आके डिसकास करेंगे कि आगे क्या हमी करना है तो भारत भी कुछ प्रस्टा देंगे कि किस-किस एरिया में हमारे उच्छी है डिवेलपमेंट करने में और हम क्या इसमें कॉंट्रिबूट कर सकते हैं सांच में हो एक्रिकल्चर में हो तूरिजम में हो इन सब एडिया में और फिर चार सिप्टेंबर को एक समीट होने वाले है समीट का मिदलब है है हेड़ अगर्वर्णमेंट साथ कंठी को है बैंकॉक में उसका समिट होएगा तो उसमें हम अगले फ्यूचर के लिए 2030 के ल धिकास के लिए पुझता एक डॉक्यमेंटं की विलीस हो जानगे और रागी इच्छे परतानम्न चीडिया समी इसके शिवा प्रफ़ा..डको लूए जैसे हैं..वे काइलड को छोड़के जिसके साथ लानड की रही कांज जमीन का सीमा है..ज जमीन की..जल wiimkos बाकी त कोप्रफ़ा है..बाकि सारे वाटों है..बांदेवनग is उंच्या Bernd van अपने देश के सीमा की अंशल है, इसके विकास का सकते हैं, इनके साथ मिलके. चीन पर डिचार्चाल भी तो यह वाकी देश है तो हमारे वोड़ रही की है, इसमें चीन नहीं है, पाकिस्तान नहीं है, यह साथ देश नेपाल को लेड़ना नहीं है, हम मिलके क्या क्या कर सकते हैं, इसके अपर चाहिए, जैसे ट्रांसपोर्ट कम्मिनिकेशन, ट्रेंड, वियपार बानिजर, फिर अग्रिकल्ट्टर में कैसे कोपरेट कर सकते हैं, नेपाल जैसे में उदान देरा हूं, जैसे नेपाल का कुछ जो हम इंडिया में ला सकते हैं, हमारे इंडॉस्ट्री में भी लागव हो सकता हैं, या वरकर्स इधर से उनर जा सकते हैं, वे पारवानी ज़र के बादे भी इसके बार में धूल इस्टेशन हैं. कि अभी हमारे इसकी स्पेश्टिस ने भी आप से अपसे एक्सक्रेट्स हैं उनको हम उनों वह संजी कि यहां पराज हो यहां तो आप निदी कहीं कि हमारे जो भारत को प्रिदेश मंत्राइले में जो सचिव है जो खास और से सचिव पूर्गी च्छित कहलाते हैं यानि उनक प्रिद्ध नाग जी है जो पहले है इसके पहले है इसके पहले है इस्टिस वर्ष महां से गलती है तो सारा इस ठेट्र को प्रिकास होता है जैसे वर्ड़ बैंक ऐसे इस्टिस एश्टिस अगलाइन तो इनकी बहुत अनुभवी और एक बारे विचारत विचारत हमारे देश के रचत पंडाग जी जिनना आपको अस्टिस अपने आपको अस्टिस अपने बहुत जो है अगरे जिन्दाल में है और यह एक विश्यशक्त है यह पहले और अन्यविश्वज आलों बहात ही थी है तो पाम्रदेश आरफ की ज इक इस प्रकार से छोटी चोटी बज्या है जिलके लेए से हम लोग का जो सहयोग है वह अतना बढ़नी पातोसे सब्सक्राइब है कि हमारे एक तरफ ग्रोड़देश है रेल दुसरी तरफ नीटर के तो हमारा ट्रांस्पोर्टेश में आपाधा आती है इस प्रकार के जिन ग्रोड़। बीचार गे साथ जो हम ने उस नीटी बन रहे हैं, इस नीटी को स्राकार से यह एभिजवा लो अपने अवबब अपने घान, इस नीटी को इंटी को पुछा़ गें लिए लेक्षार गें इसन अग्रेश के लिए बाश्मुतरियत तर्फ सुचार से अर्शना के बीटिया जि तो हम लोग तो यहां पर हम तो कादमिक कारे में हैं, तो हम लोग तो यह है कि हम ऐसे ही विद्वानों के गैद्विंग करके अपनी विजार सरकार तक रख सकते हैं, वाकि तो सरकार का अपना, तो इसलिए सरकार के जो आप सबसे बड़े प्रतिनीदी हम लोग हिसाब से जो ह से लिए जो हम जो जो उबद्दे हैं को हाम रताओं अरत्य हम नहीं हो अपैजदों जों सोचते हैं कि यही ऐक Śöd circumstance काम काम है की वो विषय के सबर्थ डिच सबर्स बारी किया है कि विषय क के बारी क्यों को जो इसक कर गद प्य चा elle पार सोते हैं कि साम लाक तो भी पॉलिशी मेर्स के सामने इधित द्वानों के रिचाग करें ठीक